बच्चों, आज हम अपनी बर्गर फूट शॉप खोलेंगे इसके लिए हम ये शानदार लेगो डुपलो बर्गर सेट का इस्तेमाल करेंगे ये देखो बर्गर शॉप के साथ क्या आया है? इससे टोमेटो कैचप भी बना सकते हैं यहां तक की संत्रा भी लेकिन बर्गर शॉप खोलने से पहले देखते हैं इसमें क्या है? वा, देखो इन लेगो फूट को बैग में बर्गर तयार करने की काफी चीज़े हैं इसमें चिकन भी है, बहुत सुन्दर और ये चटने की बोतल तयार करने के लिए और ये दूज का गिलास और ये बाकी का समान, हरी सेलाद और ब्रेड इसके लिए हम एक से ज़ादा बर्गर भी बना सकते हैं वा, बहुत सारा समान, लेकिन इसे दुकान पर कैसे ले जाएंगे? मैं पताता हूँ, सारा सामान ट्रक में भर लो, लेकिन कैसे भरेंगे? मूवी मैजिक वा, हमने भर दिया, लेकिन अभी भी एक पीस बाकी है, शुक्रिया सेली कोई बात नहीं क्या तुम ट्रक को बर्गर स्टेंड पर ले जा सकती हो? हाँ, बिल्कुल शुक्रिया, मैं तुम्हें वही मिलता हूँ ठीक है, अब हम बर्गर स्टेंड पर आ गए, चलो अब खाना उतारते हैं इसे अंदर करने में मेरी मदद करोगे? शानदार, चलो इन्हें उपर रखें बहुत बड़िया, इस मज़ेदार खाने को देखो, अब सब कुछ तयार है हम ओर्डर लेना शुरू करते हैं, हमारा पहला ग्रहक आ गया त्रेपे मुझे एक कॉम्बो बर्गर दीजिए ये लो, ठीक है, सबसे पहले तुम्हें एक बन चाहिए और अब इस बर्गर में हमें तिक्की डालेंगे और थोड़ी ताजा सलाद और अब लजीज तिल वाला बन अब डलेगी चटनी ये रही चटनी की बोतल, अब धक्कन उतारो, चटनी डालो बहुत बढ़िया, इस कॉम्बो के साथ मिलता है फल और शर्बत चलो संत्रा बनाए अब तना ये बन गया, स्वादिश्ट लगता है चलो कुछ पीते हैं, आओ दूद बनाए दूद सेहत के लिए बहुत अच्छा है चलो अब इन्हें ओडर दे, उम्मीद है पसंद आया होगा हम्म, शुक्रिया क्रिपया अगला ग्रह का आए क्रिपया मुझे सिंगल बर्गर दीजिए टमाटर के साथ अभी लीजिए सिंगल के लिए हमें एक बन चाहिए ये लजीज स्टिक की एक टुकडा टमाटर का हम्म, लजीज दिखता है अब इसमें तिल वाला बन लगाएंगे और थोड़ी चटने ठीक है ये बर्गर जोडे में आता है ओ हो गया ये हो गया ताटा क्या मुटे चिकन और टमाटर मिलेगा? जी हाँ, बिल्कुल ये रहा हमारा स्वादिष्ट बन, चिकन का टुकडा और अब एक टमाटर का टुकडा ये हो गया और हमारा तिल वाला बन ये मिलता है संत्रे और अंगूर के जूस के साथ संत्रे से शुरू करते हैं रसीला और स्वादिष्ट है अब अंगूर का जूस ये खाना सेहत के लिए बहुत अच्छा है उमीद है पसंद आया होगा हाँ ये दिखने में अच्छा लग रहा है उपर आओ क्या मुझे बड़ा और लंबा बर्गर मिलेगा बड़ा और लंबा बर्गर मिस्टर जिराफ आपके लिए सब कुछ है ये बनता है चीज के साथ इसमें हम चिकन टिक्की डालेंगे सबसे पहले तिल वाला बन फिर हम लगाएंगे चीज फिर हम लगाएंगे दूसरा तिल वाला बन इसे बड़ा और लंबा बनाने के लिए लगता है मिस्टर जिराफ को सेब अच्छा लगेगा ये लाल और खिला हुआ है बढ़े बचों ये लजीज लगता है ये लीजिए धन्यवाद क्रिप्या मुझे चीज और चिकन कॉम्बो दीजिए चिकन और चीज कॉम्बो हाँ मिल जाएगा ये रहा बन और अब इसमें थोड़ा चिकन डालेंगे और ये चीज डालना मत भूल जाना दो पीस और थोड़ी सलाद और आखिर में हमारा तिल वाला बन वाँ ये जाएकेदार लगता है ये फल और कॉम्बो है इसलिए इन्हें फल और जूस भी मिलेंगे ये थोड़े अंगूर और अंगूरों के साथ अंगूर का जूस अंगूरों के साथ सिर्फ अंगूर का ही जूस अच्छा लगता है देखो ये जूस बॉक्स है ना कितना प्यारा बहुत बढ़िया बच्चों ये रहा चिकन और चीज कॉम्बो पसंद आया ना ये गया ठीक है अभी आए चलो अब खुला चिकन सेंडविच बनाते हैं ये रहा बन एक टुकडा चिकन और थोड़ी हरी सलाथ और ये खुला चिकन सेंडविच तूद के साथ आता है बहुत बढ़िया चलो अब खाने का मदा लो अरे कितना गंदा है क्या तुम सफाई करने में मेरी मदद करोगे पहले उपर साफ करो ठीक है अब कोनों से सफाई करो इसे नीचे तक साफ करो सारा साफ इसे सूखने दो दुकान से जाने का समय हो गया बहुत बढ़िया मदद के लिए शुक्रिया बर्गर स्टैंड में बहुत मज़ा आया उमीद है वीडियो अच्छी लगी होगी फिर मिलेंगे बाई ये अच्छा था